अले आप गरीबों के आवास की चिंता नहीं करते थे, इसकी चिंता निरंदर मोदी जी की सरकार ने किया है, पुरे देश अस्तर पे आप कैसे समझते थे कि पचास जार में गरीबों का घर बन जाएगा, लाठी के बल पर पर परखंड के कर्यालेों में आदा पैसा बाट लि सकते हैं, अनिये उपाध्यक्ष महोदे, मानिये मंत्री जी को मेरा एक सुझाव है, कि ग्रामिन विकास मंत्राले भारा सरकार ने 1121 को परतेक राज के प्रधान सचीव को निर्देश दिया था, किसी भी लाइन डिपार्टमेंट में DRDA के कर्मियों का समयोजन किया जाए, म इसी भी तिये वर्स में ठाका और घोरा साहन में परखंड सांचल भावन का निर्मान कराए जाए, अरी योजदाओं में लूट खासूट बरता चला गया है, इस राज में हम लोग इस दीज को महसूस किये हैं, अध्यक्ष महोदे, क्या पता बिपक्ष के लोग को यह पता हाई की नहीं है, कि 2014 के पहले आवास योजना में मात्र 50,000 रुपया तक आप देते थे, 15 जून 2015 के बाद से इस देश में गरीबों को डेर लाक रुपया मिलना सुरू हुआ है, पहले आप गरीबों के आवास की चिंता नहीं करते थे, इसकी चिंता निरंदर मोदी जी की सर पे सर्कार को चिंता थी, और हम लोगों ने निर्णय किया कि खाता पैसा लाब को के खाते में जाएगा और पूरे देश में आवास का पैसा लाब को के खाते में जाना सुरू हुआ, पहले तो परखंड करियाला में लाटी के बल पर बट्वारा होता था, आज लाबू के खाते में पैसा जा रहा है अधियक्स महोदे मानिये मुखमंत्री जी ने चार कदम आगे बरके नेड़े किया कि बिहार में अगर प्रणान मंत्री आवास से वंचित जो लोग रह गए होंगे वैसे लोगों को मुखमंत्री आवास योजना के अंतरगत एक लाख बीस जार आवास थे उसके मरमत के लिए 50,000 रुपया देने का निर्णे किया 60,000 रुपया देने का पहले 50,000-60,000 देने का था कि जिसके पास आवास नहीं होगा जमीन नहीं होगा आवास नहीं बनता होगा 50,000-60,000 रुपया दिया जाएगा इंडिये की सरकार ने उसको एक लाख से केंदर की सरकार ने गरीबों को रोजगार उपलफ किराने का काम किया और एक तरह की काम नहीं किया जल संचय के मामले में नहरों की खुदाई के मामलों में तलाब के खुदाई के मामलों में उतना ही नहीं पारकों के पंचायस तस्तरपनिर्मान के मामले में खेल के मैदान के विकास के मामले में भी हमारी सरकार ने चिंता किया है। आपको किस का चिंता रहा है। आप प्रषदों को बैटने का जगा नहीं है। उसकी जिन्ता हमारी सरकार ने किया है। और जिला पर जिडिला प्रशदों प्रिश्य परिक्रतर में पर्खंड संथायब के लिए पैसा गयार और ti-하다 तरपे पंच्याद सरकार भावनों का निर्मान हुआ आज राज में 101 परखंडों में IRDF पड़ियोजना के अंतरगत परखंड सुचना प्रणधिकी केंदर का निर्मान हुआ उतना ही नहीं हुआ 82 परखंडों में परखंड सहंचल भावन उपाध्यक्ष महुद है हम लोगों की NDA की सरकार का काम कितना बेहतर है आज इस बात का परवान है कि कॉंग्रेस के पुर मंदरी भी भाट्यान्टा पाटी के पक्ष में बैठके NDA सरकार की पक्ष में बैठते है इससे बड़ा परवान क्या हो सकता है बिपक्ष के लोगों को पर्मान देने की जरूरत नहीं है आइने की तरह ये दिखता है सदर में उपाध्यक्ष महुदेव बिरासी परखंडों में परखंड सव अंचल कर्याले सवासिय भावन का निर्मान हुआ 101 जगा परखंड सूचना परवधिकी केंदर का निर्मान हुआ अध्यक्ष महुदेव हमारी सरकार ने चिंता किया है सभी परखंडों में अधार पंजियन के लिए सेंटर खोले गा है छूटे हुए जो लोग हैं तो परखंड अस्तर बजा के अधार में संसोदन करा सकते हैं अधार काड बनवा सकते हैं अध्यक्ष महुदेव इनका किये हुए काम इनके दोरा जो काम है इनकी जो कुरीती है उसको समाप्त करने के लिए हमारी सरकार ने लगातार प्रयास किया है अध्यक्ष महुदेव पहले पंचायतों में केवाल एक पंचायत सची हुआ करते थे पूरे पंचायत को चलाते थे हमारी सरकार ने इसका चिंता किया पंचायतों में आवास सहाइक है परकंड के आवास परवेक्षक होते है उतना ही नहीं है मनरेगा के सफल संचालन के लिए पंचायतों में रोजगार सेवाख है लेखा पाल है तकनिकी सहाइक है हमारी सरकार ने रोज मनरेगा को सुधिड करने के लिए शैक्रव अच्छे अच्छे उपाय करने का काम उनों ने किया है उपाध्यक्ष महोद है माननिये मंत्री जी को मेरा एक सुझाव है कि ग्रामिन विकास मंत्राले भारत सरकार ने 1121 को परतेक राज के प्रधान सचीव को निर्देश दिया था कि डिया डिये को भंग करते हुए डिया डिये के कर्मियों का सभायोजन जिला परिशद में या जिला योजना में या ग्रामिन कास में पत निर्वान में किसी भी लाइन डिपार्टमेंट में डिया डिये के कर्मियों का सभायोजन किया जाए लेकिन मुझे नहीं मालूं कि इस कारणों से 2021 का ही आदेश है और यह आज तक लंबित पड़ा हुए हम मानिये मंत्री इसे चाहेंगे कि DRDA के अध्यक्ष भी जिला परिशत के अध्यक्ष होते हैं हम मानिये मंत्री इसे आगरा करेंगे कि DRDA को भंग करते हुए इनके कर्मियों का समायोजन जिला परिशतिया अनलाइन डिपार्टमेंट में करने का काम किया जाए दूसरा कि मेरे छेतर अंतरगत ठाका में और घोरा साहन में नए परखंड सांचल भवन का निर्मान नहीं हो सका है ये धाका अनुमंडल का मुख्याले भी है जिला धिकारी का परतिवेदन है हम बानिये मंत्री इसे आगरा करेंगे कि इसी बीतिये वर्स में हर हाल में इसी बीतिये वर्स में ठाका और घोरा साहन में परखंड सांचल भवन का निर्मान कराए जाए बहुत बहुत यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें